ये जुगल वृक्ष है गौर श्याम और मतलब मानो तो देव है नहीं पत्थर है।
जी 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 पंजा पकड़े हुए।
हाँ। और आपको दिख ही रहा है ये पांच उंगली पूरा हाथ का पंजा। हाँ ये गौर श्याम का वृक्ष है।
जी जी जी। आ, ये जो कन्हैया है ये किस रूप में है, किस वृक्ष के रूप में?
ये श्याम ये श्याम तमाल
श्याम तमाल। और राधा रानी जो है पीपल है, हाँ ऊपर लगी हुई।
पीपल है वो।
तो महाराज जी ऊपर कैसे टिक गई, इस वृक्ष पर कैसे टिक गई?
और ये तो ठाकुर जी की इच्छा है साहब।
हर कोई तुम्हारे दर्शन को देखने के लिए तड़प कर लालायित हो जाएगा। इसलिए मेरे कान्हा, मेरे ठाकुर, मेरे कन्हैया, आप ब्रज को छोड़कर मत जाओ, आप वृंदावन को छोड़कर ना जाओ। ऐसा दर्शन आपको कहीं नहीं दिखाई देगा। इस दर्शन की अद्भुत महिमा है। इस ब्रज हमारे कान्हा की लीला की स्थली है और इसीलिए ब्रज में पग पग चलेंगे, कदम कदम पर चलेंगे तो आपको तमाम लीलाओं का दर्शन होगा। बस आपके नयन, आपकी आंखें भक्ति में लीन होनी चाहिए, ठाकुर जी के दर्शन के लिए लालायित होनी चाहिए। तो बहुत सारी ऐसी लीलाएं आपको देखने को मिलेंगी जिन लीलाओं का दर्शन आपने जीवन में कभी नहीं किया होगा। आप भले ही जीवन में कुछ प्राप्त कर लें, लेकिन ऐसी अद्भुत लीला, उनका दर्शन आपको कभी नहीं हुआ होगा। तो आप सबको दर्शन कराते हैं, वो भावपूर्ण दर्शन कराते हैं। यहाँ एक बार देखिए कि घना वन, घना जंगल है और ब्रज के इस ब्रजमंडल के चारों तरफ जब हम निकलते हैं तो बहुत सारे ऐसे स्थल हैं, बहुत सारे स्थान हैं जहाँ पर चारों तरफ जो है एकदम घना वन लग, दर्शन होता है। लेकिन आज की जो लीला का दर्शन कराने जा रहे हैं, आज जिस अद्भुत दर्शन को आपको कराने जा रहे हैं, वहां तो साक्षात ठाकुर जी और राधा रानी का वो मिलन है, वो दर्शन है, वो भाव है, जिसको देखकर आप भी एकदम से अद्भुत हो जाएंगे, एकदम से भावपूर्ण हो जाएंगे, एकदम से आपका भी मन ऐसा होगा कि हाँ, इससे बढ़िया, इससे सुंदर दर्शन कहीं नहीं आपको दिखाई देगा। मेरा निवेदन है, मेरा आग्रह है कि इस वीडियो को लगातार देखिएगा, तभी आपको भावपूर्ण दर्शन होगा। और सभी सनातनियों तक इस वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करिए, जिससे वो जान सके हमारे मान बिंदुओं को, जिससे वो जान सके ब्रजमंडल की महिमा को, जिससे वो जान सके वंशीवट के इस वातावरण को, जिससे वो जान सके ब्रज में, ब्रज की रज में और ब्रज की लीलाओं में कैसा भाव छिपा हुआ है। तो आइए एक बार दर्शन के लिए यहाँ से आप देख रहे हैं कि वृक्ष की तरफ लेकर चलते हैं और उस वृक्ष की तरफ जब आपको दर्शन कराएंगे तो फिर आप समझेंगे कि जीवन का वो आ, कैसा भाव है। वहां देख सकते हैं कि ये दर्शन आपने जीवन में कभी नहीं देखा होगा। इस दर्शन को अगर आप देखेंगे तो आपको एकदम लगेगा कि यहाँ ठाकुर जी और राधा रानी की लीला है। यहाँ पर ये जो दर्शन है, ये भाव है, ये द्वापर युग से जुड़ी हुई कहानी हो, द्वापर युग से भाव जुड़ा हुआ हो, लेकिन पूज्य संत महाराज जी ने अपनी साधना से, अपनी भक्ति से, अपने गीत से, अपने संगीत से इसे प्रकट किया है। और देखिए ना, ये हाथ कैसे लग रहा है कि कैसे हाथ के पंजे से साक्षात राधा रानी ठाकुर जी को पकड़े हुए हैं और कह रही हैं कि हे मेरे कन्हैया, हे मेरे कान्हा, तुम क्यों छोड़कर जाते हो वृंदावन, तुम क्यों छोड़कर जाते हो ब्रज को, तुम क्यों छोड़कर जा रहे हो मथुरा। पूरा वृंदावन व्याकुल हो जाएगा, मेरी सारी सखियां व्याकुल हो जाएंगी, ग्वाल बाल सब व्याकुल हो जाएंगे। हे कन्हैया तुम छोड़कर जाओ मत। और इसीलिए राधा रानी ने हाथ पकड़कर जकड़ लिया है कान्हा को, कन्हैया को जाने नहीं दे रही। एक तरफ जहां वृक्ष ये देखेंगे तो ये वृक्ष का स्वरूप एकदम कन्हैया का स्वरूप है, हमारे ठाकुर जी का स्वरूप है, और रंग भी वही जो सांवली सूरत हमारे कान्हा की दिखाई देती है, वही सांवली सूरत, वही भाव दिखाई देगा। और दूसरी तरफ जब कान्हा जा रहे थे वृंदावन को छोड़कर, जब जा रहे थे अपने गांव को छोड़कर मथुरा की तरफ प्रस्थान कर रहे थे, तब पता चला राधा रानी को, और राधा रानी दौड़ते दौड़ते आई और उन्होंने पकड़ लिया कान्हा के हाथ को, जकड़ लिया कान्हा के बाह, बाह, बाह को, जकड़ लिया कन्हैया को और बोले कि हे मेरे कान्हा, तुम छोड़कर मत जाओ, तुम इस ब्रज को छोड़कर मत जाओ, तुम मथुरा मत जाओ, हर कोई व्याकुल हो जाएगा, हर कोई तुम्हारे दर्शन को देखने के लिए तड़प कर लालायित हो जाएगा। इसलिए मेरे कान्हा, मेरे ठाकुर, मेरे कन्हैया, आप ब्रज को छोड़कर मत जाओ, आप वृंदावन को छोड़कर ना जाओ। ऐसा दर्शन आपको कहीं नहीं दिखाई देगा। इस दर्शन की अद्भुत महिमा है, इस दर्शन का भाव ऐसा है। अगर ऊपर तक आप देखेंगे तो पूरा जो हाथ है, जैसे हमारी गोरी सी राधा रानी है, उसी तरह का वो दर्शन, वो हाथ और भाव आपको देखने को मिलेगा। और दूसरा भाव देखिए, ये पूरे पंजे निखरते हुए दिखाई दे रहे हैं, पूरे हाथों के पंजे, वो एकदम एक एक अंग जो हाथों का जो है, उंगलियां हैं, पांचों उंगलियां, वो आपको देखते हुए मिल जाएंगी। और दूसरी तरफ आप देखिए ना कि ये कैसे यहाँ से पूरी जटाओं को, लटाओं को लपेटे हुए एकदम जो है राधा रानी करुण वंदन कर रही हैं, प्रार्थना कर रही हैं कि कान्हा मत छोड़ कर जाओ इस ब्रज को, कन्हैया मत जाओ वृंदावन को छोड़कर। हर पल तुम्हारे लिए ये लता पता वातावरण सब व्याकुल हो जाएंगी। तुम्हारी गैया क्या करेंगी, तुम्हारी गौ माताएं क्या करेंगी, और इसीलिए वो सब व्याकुल है, वो सब तड़प जाएंगी। और इसीलिए कान्हा को मनाने के लिए एक बार प्रयास किया राधा रानी ने, तो ऐसा दर्शन आपको दिखाई देगा एक ऐसे भाव में, ब्रज के भाव में जो आपने कभी नहीं देखा। तो आइए पूज्य महाराज जी का से बातचीत करते हैं और उनसे पूछते हैं कि ये कैसे दर्शन का भाव आया। महाराज जी के चरणों में बहुत बहुत दंडवत। जी, एकदम राधा रानी का वो भाव कि राधा रानी ठाकुर जी को पकड़े हुए और हमारे कान्हा यहाँ दिखाई दे रहे हैं।
हाँ। हाँ जी ये जुगल वृक्ष है गौर श्याम।
जी। जी।
और मतलब मानो तो देव है नहीं पत्थर है।
जी।
हाँ।
जी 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 जी।
और आपको दिख ही रहा है ये पांच उंगली पूरा हाथ का पंजा।
जी। पंजा पकड़े हुए।
हाँ ये गौर श्याम का वृक्ष है।
जी। जी जी।
हाँ।
आ, ये जो कन्हैया है ये किस रूप में है, किस वृक्ष के रूप में?
ये श्याम ये श्याम तमाल।
श्याम तमाल।
हम्म।
और राधा रानी जो है पीपल है, हाँ ऊपर लगी हुई।
पीपल है वो। हम्म।
तो महाराज जी ऊपर कैसे टिक गई, इस वृक्ष पर कैसे टिक गई?
और ये तो ठाकुर जी की इच्छा है साहब।
इसी को देखकर तो मन एकदम से आह्लादित हो जाता, आनंदित हो जाता कि यहाँ ऊपर टिक पाना कैसे, वो भी पीपल तो बड़े भारी होते हैं।
जी।
जी, और उसके बाद भी टिके हुए हैं महाराज जी।
हाँ जी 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 जी।
जी, और यहाँ पर दूसरा जो है जो दिख रहा है दर्शन जो दिख रहा है कि यहाँ नीचे खड़े हैं ठाकुर जी और ऊपर से राधा रानी ने पकड़ लिया है।
जी जी।
जी, तो ये कब से है, कैसे दर्शन है महाराज जी?
हाँ। हमन तो ये ऐसा ही देखा है हमको ब, ब, हाँ बारह तेरह साल हो गए हमको जी जी।
वर्षों वर्ष तक। जी, साधना तपस्या करते हुए ऐसे देखते गए।
हाँ जी ऐसी
तो ये पूरे बढ़ते जा रहे हैं समय समय पर,
हमने तो छोटा सा देखा था ये हमारे देखते देखते बहुत बढ़ गया है।
ये बढ़ते जा रहे हैं, यानी वो भाव और प्रेम जो है यहाँ पर दर्शन हमेशा होते हैं।
हम्म। हम्म। जी जी जी।
उसी दर्शन के भाव में आकर हर कोई महाराज जी जो भी आता होगा वो तो एकदम आश्चर्य में पड़ जाता।
हाँ सब देखते हैं दर्शन करने आते हैं ऐसे मानते हैं लोग।
जी, मानते हैं, बड़ी संख्या में आते हैं।
हाँ। हाँ बड़ी संख्या में आते हैं बहुत आते
जी जी। तो शाम के समय कभी यहाँ पे मोर, कभी यहाँ पर पक्षी यहाँ आकर लीलाएं करते हैं।
हाँ मोर मोर बहुत है यहाँ पे। हाँ जी हाँ जी। एक मोर तो इसी के ऊपर बैठता है।
अच्छा,
अब है नहीं है इस टाइम।
तो वो किस समय आ जाते हैं
वो धूप में आ जाएगा वो
और यहाँ आकर जो है बैठ जाते हैं।
हाँ जी जी।
जी, और सारे पक्षी और तमाम कलरव।
बहुत पक्षी आते हैं तोता कबूतर तीतर मोर मो, मो, मोरनी यहाँ सब आते हैं।
जी, सारे पक्षियों का दर्शन। जी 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 जी।
हाँ।
तो ये दर्शन देखिए, महाराज जी ने जैसे बताया कि यहाँ पे आके मोर बैठ जाते हैं और ये स्थान देखिए, ये स्थान जो है यहाँ पर बैठते हैं और यहाँ बैठकर जो है फिर वो भजन कीर्तन करते हैं। यानी यहाँ के जो पक्षी हैं वो भी भजन कीर्तन करते हैं। यहाँ के जो पूरा जो वातावरण है वो भी ठाकुर जी कन्हैया के भजन में, स्मरण में लग जाते हैं। तो एक आनंदित सा ये दर्शन है और उस दर्शन को देखने से मन आनंदित हो जाता है। एक बार ये महाराज जी की छोटी छोटी क्यारियों का भी दर्शन करिए, जहां पर उन्होंने महाराज जी ने पौधे लगा रखे हैं, जल इनको अर्पित करते हैं और जल अर्पित करके इस वन को सुंदर कर देते हैं। आपके शरीर में कभी मिट्टी नहीं लगी होगी, कभी रज नहीं लगा होगा। अरे आइए ब्रज में और ब्रज के रज में आप लौट जाइए, ब्रज के रज में अपने शरीर को अर्पित कर दीजिए। देखिए आपके सारे कष्ट, सारे विकार, सब रोग दोष हट जाएंगे, आप रोग दोष से मुक्त हो जाएंगे। एक बार फिर इस वातावरण को दिखाते हैं, क्योंकि ये वातावरण आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस आनंदित वातावरण को आप नहीं देख सकते, क्योंकि आप जो है दर्शन अगर करने आते हैं तो दर्शन करने में कई बार ये सारी चीजें छूट जाती हैं और इसलिए वो दर्शन भाव नहीं हो पाता। एक बार यहाँ का भी वो वन का पूरा वातावरण आपको दिखाएंगे। एक एक वन के वातावरण को इसलिए दिखाते हैं हम लोग क्योंकि आपको लगे, महसूस हो कि हर जगह पर हमारे कान्हा, हमारे ठाकुर जी का वास है। तो यहाँ देखिए ये पूरा कैसा सुंदर वातावरण आप सब यहाँ देख सकते हैं। इस वातावरण के आनंद में कितनी शीतलता है, कितनी पावन और पवित्रता है, जिसको देखकर मन आनंदित हो जाता है। अगर साधना करते हैं, तपस्या करते हैं, ठाकुर जी को रमते हैं, ठाकुर जी को भजते हैं, तो निश्चित तौर पर आप पर कृपा होगी, कृपा बरसाएंगे ठाकुर जी। तो इसलिए आप सबसे निवेदन है, आग्रह है, करबद्ध विनती है कि वीडियो को जरूर दूसरों तक शेयर करें, जिससे लोग जाने कि सनातन की क्या पहचान है, जिससे विश्व के लोग, दुनिया के बाहर के लोग हैं, वो जान सके हमारे सनातन संस्कृति की शक्ति क्या है, भक्ति क्या है, और जान सके कि Sanatan Dharm कितना विराट और विशाल है। तो आइए एक बार पुनः निवेदन वही कि सनातन की इस यात्रा में आप सब कुछ भी सहयोग करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर आप सबको दिखाई दे रहा क्यूआर कोड, उस क्यूआर कोड के माध्यम से आप सब कोई ना कोई थोड़ा बहुत भी अगर साधना, ध्यान, तपस्या करते हैं तो इसमें अगर आप अर्पण करते हैं, क्यूआर कोड के माध्यम से आप स्कैन करके कुछ अर्पण करते हैं, तो ये इस यात्रा में हम सब और मजबूती से और संबल के साथ काम कर सकेंगे और पूरी दुनिया तक इस यात्रा को दिखाएंगे। तो एक बार ठाकुर जी के रज को नमन, एक बार ब्रज को नमन, एक बार पूरे वृंदावन को नमन। बहुत बहुत वंदन, बहुत बहुत प्रणाम।